पहली चीज और सबसे जरूरी चीज है अच्छा form और technique banaye rakhna। एक गलती लोग अक्सर करते हैं, अपने non punching hand को नीचे लाना। अगर मैं ऐसे जैब मारूं, मैं हाथ नीचे गिरा रहा हूं, धनुष बाण नहीं चलाना, ये नहीं करना, चाहे आप कोई भी पंच मारो, दूसरा हाथ हमेशा मुंह के पास बनाए रखो। अगर मैं मारूं एक वन टू बॉडी हुक, ये यही रहेगा। और एक चीज, अगर मेरे जैसे दिखना हो BOXING करते हुए, आपको सीखना होगा हेड मूवमेंट के बारे में। सर को मूव करो हर पंच के पहले और बाद में। जब आप ये करते हो, आप में फर्क आएगा इससे इस तक। और जैसा आप देख सकते हो फर्क साफ है। और BOXING tips के लिए सब्सक्राइब कीजिए।